सिर्फ चार दाने रोजान दूद में मिलाकर खालो सरीर लोहे जैसा मजबूत बन जाएगा सरीर के अंदर सांड जैसी ताकत आ जाएगी और पुर्सों की हर त्रहें की कमजोरी बिल्कुल जड से खतम हो जाएगी नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बनाकर दिखाएगे जो आपके सरीर के अंदर सांड जैसी ताकत बर देता है क्योंकि ये नुस्खा ताकत का खजाना है और सिरफ आपने इसके चार टुकडे हर रोज दूद में मिलाकर पीने है और इससे आपको चमतकारी रिजल्ट दिखाई देगा आपका सरीर लोहे जैसा मजबूत बन जाएगा आपके सरीर की पहुत त्रहें की बीमारिया बिल्कुल जड से खतम हो जाएगी इतनी चमतकारी चीज है दोस्तो यदि आपको डाइबटीज की समस्या है तो ये नुस्का आपके सुगर लेवल को कंट्रोल करने का काम करेगा जिससे की आपका सुगर लेवल नहीं बढ़ेगा और आप बिल्कुल सवास्थ जीवन जिएंगे दोस्तो यदि आपकी किड़नी में स्टोन है और आप अपनी किड़नी के स्टोन के इस समस्या का इलाज करना चाहते है इसको यूरिन के रास्ते बाहर निकालना चाहते है तब भी ये नुस्का आपके लिए चमतकारी है और आपको इस किड़नी में स्टोन की समश्य से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा दिलाता है दोस्तो यदि आपके सरीर की हडिया कमजोर हैं और आप उनको वजर के समान मजबूत बनाना चाहते हैं तब भी दोस्तो ये नुस्खा आपके लिए एक रामबान ओसती है क्योंकि ये नुस्खा आपके सरीर की हडियों को वजर के समान मजबूत बना देता है दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती बहुत आदिक बढ़ जाती है और दोस्तो ये तो आप भली बाती जानते हैं कि यदि आपके सरीर की रोगों से लड़ने की सकती आदिक होती है तब आप बहुत त्रहे की बीमारियों से बचे रहते हैं दोस्तो ये नुस्खा आपके सरीर की हर त्रहे की कमजोरी का इलाज करेगा और पुर्सों के लिए तो खास कर, क्योंकि ये पुर्सों की सरीर की चाहे वो किसी भी त्रहे की कमजोरी हो, उसका भी बिलकुल जड़ से इलाज करता है, और दोस्तों ये चमतकारी चीज जिसकी हम आज की वीडियो में बात कर रहे हैं, वो है दोस्तों बड़ा गोखरू, द ये दोस्तों हर पंसारी की सोप बड़ी ही असानी से आपको मिल जाता है, यह मैं नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में भी आपको लिंक दे दूँगा, आपको वहां से भी इसको बाई कर सकते हैं, दोस्तों ये बड़ा गोखरू, बहुत अधिक चमतकारी हैं, और आपको दिल की बिमारियों से भी बचाता है, आपके दिल को मजबूत करने का काम करता है, आपके सरीर से बैड कोलोस्टोल की समश्या का इलाज करते हैं, बैड कोलोस्टोल को कम करता है और आपके सरीर में अच्छे कोलोस्टोल की मातरा को बढाता है, जिससे आप हर तरह की कूट लेना है जैसे कि ये हमने कूट लेना है अब आपने क्या करना है एक गिलास गाई का दूद लेकर उसको लेकर आग पर किसी बरतन में उबलने के लिए रखना है जैसे कि ये हमने रख दिया अब आपने इन कूटे हुए गोकरू को उसमें डाल देना है चार गोकरू जो आपने कुटे थे जैसे कि ये हमने डाल दी अब दोस्तों आप इसमें अपने सवाद के लिए मिसरी या गुड जो भी आप मिलाना चाहें वो मिला सकते हैं दोस्तों गुड और मिसरी के भी आयरुवेद में बहुत सारे फाइदे हैं लेकिन हम इस नुस्खे में सर्फ देना है और इस दूद को छान लेना है जैसे कि हमने इसको छान दोस्तों अब आपने इस दूद का सेवन हर रोज सुबे खाली पेट करना है बासी मूँ आपने हर रोज इस दूद का सेवन करना है और यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको इसके चमतकारी कर जैल्ट दिखा क्योंकि आपके स्रीर की इम्म्यून पावर बहुत अधिक बढ़ जाएगी, जिससे आप बहुत त्रहें के रोगों से बचे रहेंगे, आपकी डाइपटीज की समस्या सही हो जाएगी, किडिनी स्टोन का इलाज करेगा, और आपके स्रीर की हार त्रहें की कमजोरी को भी जड कतल ना पाएं, अपने स्रीर की हार त्रहें की कमजोरी का इलाज कर सकें, तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे, तो प्लिस लाइक और शेयर जुरूर कीजिए, इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइबर बटन के साथ, जो बैल का आइकोन है, उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहे, धन्यवाद दोस्तों.